आपकी डिप्लोमेसी फेल है। और आपको पता होना चाहिए कि जनरल असेंबली के इजलास में मोदी साहब खुद तकरीर करने आ रहे हैं और उसके बाद उनकी QUAD की मीटिंग में बैठेंगे। मोदी साहब यहाँ पे आ रहे हैं, उनकी वन टू वन मीटिंग है उनकी बाइडन साहब के साथ भी और एडमिनिस्ट्रेशन के साथ भी सारी, और उसमें अफगानिस्तान को डिस्कस करेंगे। रशिया के साथ अपने रवाबत बढ़ा रहे हैं, तालिबान के साथ कंटीजेंट कर दिया उन्होंने pakistan का रिलेशनशिप।
कि चौबीस तारीख को पहला इजलास हो रहा है वाइट हाउस में, जहां पे QUAD ममालिक के सरबराहान को मदऊ किया है प्रेसिडेंट बाइडन ने, जिसमें जापान के वज़ीर आज़म, भारत के वज़ीर आज़म, ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म और वो प्रेसिडेंट बाइडन खुद।
थोड़ा सा चाइना का थोड़ा सा दबाव आता है तो आप फिर भागने की कोशिश करते हैं अमेरिकन कैंप में, इधर से थोड़ा सा डराते हैं तो फिर आप फिर सी पैक पे चढ़ जाते हैं। आपकी कोई क्लियर पॉलिसी
के बारे में बात की, तो जो pakistan के बारे में जो बात हुई जरा उस पर भी कमेंट करें। और pakistani media जो है वो उसको जैसे कह लें आधी तस्वीर चला रहा है, आधी तस्वीर नहीं चला रहा।
देखिए, उसमें बिल्कुल pakistani media एक चीज बिल्कुल नहीं, उसको बिल्कुल उन्होंने वो कहते हैं ना उसको काट दिया उस एक फिक्रे को। उन्होंने बिलखसूस यहाँ पे एक चीज की कि 20 साल जो pakistan करता रहा है that is under view, और उसके बाद फ्यूचर कहाँ जाएगा कि फ्यूचर में जाएगा कि तालिबान के साथ कंटीजेंट कर दिया उन्होंने pakistan का रिलेशनशिप। आपकी डिप्लोमेसी फेल है क्योंकि आप उनको बता ही नहीं सके अभी तक कि हम हम कहाँ खड़े हैं। यार या तो फिर जाके खुल खुला के जिस तरह आप नारे मारते हो, झंडे लगा दिए तालिबान के, कह दो भाई हमने किया था, हम साथ हैं उनके। आप उधर जा एक कदम रख के फिर वापस आ जाते हो। थोड़ा सा चाइना का थोड़ा सा दबाव आता है तो आप फिर भागने की कोशिश करते हैं अमेरिकन कैंप में, इधर से थोड़ा सा डराते हैं तो फिर आप फिर सी पैक पे चढ़ जाते हैं। आपकी कोई क्लियर पॉलिसी नहीं है इस वक्त। आपको अभी तक यही नहीं पता कि मोईद यूसुफ आपके फॉरेन मिनिस्टर हैं या कुरैशी साहब आपके फॉरेन मिनिस्टर हैं, कि यहाँ पे वाशिंगटन डीसी में ज्यूइश लॉबी के बाद दूसरा नंबर इंडियन लॉबी का है, वाइस प्रेसिडेंट इंडियन है। और आपको पता होना चाहिए कि जनरल असेंबली के इजलास में मोदी साहब खुद तकरीर करने आ रहे हैं और उसके बाद उनकी QUAD की मीटिंग में बैठेंगे और उसमें अफगानिस्तान को डिस्कस करेंगे। मोदी साहब यहाँ पे आ रहे हैं, सिर्फ पीआर के लिए आ रहे हैं, वो ना सिर्फ जनरल असेंबली में बोलेंगे, उनकी वन टू वन मीटिंग है उनकी बाइडन साहब के साथ भी और एडमिनिस्ट्रेशन के साथ भी सारी फुल फ्लेज उनका पूरे का पूरा आंटराज जो सारी कैबिनेट है वो आ रही है और और उसके बाद QUAD की मीटिंग होगी। सबसे पहले तो ये अगर ग्रुपिंग हो रही है तो उस ग्रुपिंग में आप pakistan तो चाइना के साथ सारा कुछ अपने एक, एक, एक बास्केट के अंदर सारे एग्स डाल के बैठ गया है, लेकिन इस वक्त दूसरी दुनिया में क्या हो रहा है। सबसे पहले तो जो सब जो मैं, मैं मेरे लिए अलार्मिंग था कि मोदी साहब ने ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम में स्पीच दी, उन्होंने रशिया के साथ अपने रवाबत बढ़ा रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया के साथ टू एंड टू उनकी जो मीटिंग हुई उसके साथ उनके डिफेंस मिनिस्टर और जयशंकर साहब की। और वो मेरा मकसद the way they are making their new relationship and nexuses उसमें वर्सेस आप कहाँ हैं। हर बंदा यहाँ पे नारे बड़े लगाए गए कि अगले दिन आपने चार लोगों की बैठ के जो उनके इंटेलिजेंस के हेड है उनकी बैठक कराई बैठक कराई। मैं उस बैठक के बारे में बताना चाहता हूं कि हर बंदा जो है india से होके वापसी पे रुका आपके पास। वो आप ये मेरा आप ये मुझे मेरा इस वक्त सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क pakistan के लिए ये है कि अगर तालिबान किसी चीज से स्लिप होते हैं, बल्कि उसमें चांसेस ज्यादा है, उसकी वजह यह है क्योंकि तालिबान एक ग्रुप का नाम नहीं है, वो तो अठारह डिफरेंट ग्रुपों का नाम है। ये सारी चीजें दुनिया देख रही है और उसमें उन्होंने जिस तरीके से अपने देखें अपने आप को वो एक यूनाइटेड होके एक क्लियर पॉलिसी नहीं दे पाए तो फिर pakistan कहां जाएगा? आपने तो कहते हैं ना कि बेगानी शादी में अब्दुल्ला तो पहले दीवाना हो चुका है। तो वो आप इन चीजों को कवर किस तरह करेंगे, आप क्या लोगों को किस तरह how you will survive. तो जब मैंने बताया ना आपको चीमा साहब, जब आपका आपका जो एक टोला जो ऊपर छाया हुआ है pakistan के, उनके सिर्फ बीवी बच्चों के और उनके अपने मुस्तकबिल के बारे में pakistan की डायरेक्शन है। आपका मुझे ये बताएं आप, मैंने हजार दफा आपको कहा है, आपके सी पैक अथॉरिटी जो है नैब से वो, वो, वो क्यों उसको मुबर्रा रखा गया भाई?
जो अहम वाक़या आज से शुरू हुआ है वो ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का कि वो जो एक मीटिंग्स होती हैं बाकायदा इजलास से पहले मुख्तलिफ उनकी मीटिंग्स वगैरह स्टार्ट हो जाएंगी, जो आज से शुरू हो गया है।
हम्म।
और इक्कीस तारीख को प्रेसिडेंट बाइडन खुद न्यूयॉर्क आ रहे हैं और न्यूयॉर्क आने के बाद प्रेसिडेंट बाइडन खिताब करेंगे अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से। अक़वाम मुत्तहिदा का ये कहना है कि तिरासी ममालिक से उनके सरबराहान या सरबराहान हुकूमत या सरबराहान ममलिकत या उनकी आला शख्सियात खुद आ रही हैं। बाकी जो है वो वीडियो लिंक के ज़रिए ख़िताब करेंगी, कुछ जो है वो प्री रिकॉर्डेड उन्होंने तकारीर भेज दी हैं, यानी कुछ बराह रास्त करेंगी और कुछ प्री रिकॉर्डेड चलेगी। अभी तक वाज़ेह नहीं कि अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में कौन जा रहा है, लेकिन ये हमें पता है कि भारतीय वज़ीर आज़म मोदी जा सकते हैं।
हम्म।
और उसके साथ ही जो ईरान के नौ मुंतखब वज़ीर ख़ारजा हैं वो भी जा रहे हैं ख़ुद।
अच्छा, ठीक।
अच्छा, pakistan से शाह महमूद कुरैशी होंगे, जयशंकर भी होंगे, क्योंकि और भी मुलाकातें होंगी। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि प्रेसिडेंट primer minister Modi के जाने का कि चौबीस तारीख को पहला इजलास हो रहा है वाइट हाउस में, जहां पे QUAD ममालिक के सरबराहान को मदऊ किया है प्रेसिडेंट बाइडन ने, जिसमें जापान के वज़ीर आज़म, भारत के वज़ीर आज़म, ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म और वो प्रेसिडेंट बाइडन खुद नहीं है।
और वजूहात क्या हैं?
उसकी वजह यह है कि QUAD के अंदर उनको बुला के उन तो आपने देखा ना सेक्रेटरी बाइडन ने बात की pakistan के हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं और ये सारी बातें हुई और ये उधर से कतर ने भी तालिबान, कतर की तरफ से आज कहा गया है कि तालिबान जो है वो तुर्की के साथ और दूसरे किसी मुल्क के बगैर खाली कतर जो है वो एयरपोर्ट, काबुल एयरपोर्ट की जिम्मेदारी नहीं ले सकता और मुल्कों से भी बात करनी चाहिए। एक बिलियन डॉलर रात को जमा हो गए थे कल अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से। कतर को जामिन बनाया गया, कतर के थ्रू पैसा आएगा, कतर जो है वो पैसा देगा आगे, क्योंकि बैंकिंग सिस्टम और बाकी सारा सिस्टम जो है कोलैप्स हुआ हुआ है अफगानिस्तान का।
वही जैसे डू मोर कहा जाता था, तो हमारे टीवी चैनल्स पे यही चल रहा है कि उन्होंने फिर कहा है डू मोर। और आ, उनके जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं उनका कहना है कि pakistan ने उस तरह से रोल प्ले नहीं किया, तालिबान का साथ दिया है, और pakistan के साथ ताल्लुकात कैसे हैं ये आने वाला वक्त बताएगा। आप क्या कहते हैं उनको?
जी हाँ, कल उन्होंने अ, AMERICA में अपनी एक ब्रीफिंग में टोनी ब्लिंकन ने ये बातें की हैं। क्योंकि देखिए अफगानिस्तान का जो मेस है ख़ासतौर पर उस कॉन्टेक्स्ट में टोनी ब्लिंकन ने ये बातें की हैं। तो खुद AMERICA का जो वहाँ पे अ, एक तरह से किरदार रहा वो बहुत ही अ, AMERICA के लिए अच्छा नहीं था, अमेरिकन्स के लिए अच्छा नहीं था।